जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। चल रहा है हमारा यहाँ पर रेलवे बैच और इस रेलवे बैच में हम लोग Aditya Ranjan Sir की रेलवे मैथ्स बुक को सॉल्व कर रहे हैं। अभी करंट में हमारा चल रहा है Profit and Loss और Profit and Loss के छः क्लासेस आपके हो चुके हैं, जिसमें हमने 84 नंबर क्वेश्चन तक कर लिया था। आज हम लोग शुरू करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 85 से। बहुत ही प्यारे प्यारे प्रश्न यहाँ पर करवाए जा रहे हैं जो कि आपके रेलवे के हर एक एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी NTPC की वैकेंसी भी आ गई है, तो आप लोग जल्दी से यहाँ पर पढ़ाई लिखाई स्टार्ट कर दीजिए ताकि आपका सिलेक्शन निश्चित हो सके। ठीक है, तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें कि ये जितनी भी क्लासेस आपकी हो रही हैं इनका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप लोग डे वन से सारी क्लासेस कर सकते हैं। ठीक है ना। चलिए तो देखिए यहाँ पे पहला सवाल क्या दिया है, चालीस परसेंट माल दो परसेंट हानि पर बेचा जाता है, जबकि शेष सामान चार परसेंट लाभ पर बेचा जाता है। यदि कुल दो सौ पचास रुपये का लाभ होता है तो बेची गई वस्तुओं का क्रय मूल्य क्या होगा। अब यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर हुआ ये कि टोटल सामान था कुछ, उसको दो हिस्से में बांट दिया गया। चालीस परसेंट अलग कर दिया गया, साठ परसेंट अलग कर दिया गया। चालीस परसेंट को किसी और प्रॉफिट या लॉस पर बेचा गया, साठ परसेंट यानी बचे हुए को किसी और प्रॉफिट या लॉस पर बेचा गया। तो यहाँ पर सामान को जब भी दो हिस्से में बांटकर अलग अलग प्रॉफिट या लॉस पर बेचा जाता है तो हम लोग लगाते हैं दोस्तों एलिगेशन मेथड। एलिगेशन मेथड कैसे लगाया जाता है ज़रा ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर है क्या कि चालीस परसेंट माल, तो भाई चालीस परसेंट की अगर फ्रैक्शन वैल्यू आपसे पूछें तो क्या होगा, चालीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होता है दो बटे पाँच, है ना। चालीस परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू होता है वो दो बटे पाँच होता है। ठीक है, अब यहाँ पर इसका मीनिंग ये है कि पाँच हिस्से सामान में से दो हिस्से सामान को उसने दो परसेंट की हानि पर बेचा। जो क्वांटिटी होगी उसको हम लोग नीचे रखेंगे। दो परसेंट की हानि पर, दो परसेंट की हानि पर, हानि का मतलब माइनस लगाएंगे, ठीक है। दो परसेंट की हानि पर कितने हिस्से सामान को बेचा, दो हिस्से सामान को, यानी कि चालीस परसेंट सामान को। ठीक, अब यहाँ पे चार परसेंट लाभ पर बेचा रहा है, बेच रहा है शेष सामान को, तो शेष कितना बचा होगा, पाँच में से दो हिस्सा तो यहाँ आ गया, बचा कितना होगा, तीन हिस्सा। तो तीन हिस्से सामान को, तीन हिस्से सामान को कितने में बेच रहा है, चार परसेंट के प्रॉफिट पर, यानी कि प्लस चार परसेंट यहाँ पे लिखेंगे। अब यहाँ पर आपको बोला गया है कि कुल दो सौ पचास रुपये का लाभ हुआ। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर निकाल लेते हैं कि ओवरऑल हमको कितने परसेंट का लॉस या कितने परसेंट की प्रॉफिट हुई। ठीक है, तो ओवरऑल निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर बीच में एक्स वैल्यू मान लेते हैं, ये आपका आता है ओवरऑल। ठीक है, अब इस एक्स की वैल्यू कहाँ से निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, नीचे जो आता है दोस्तों ये क्वांटिटी का रेशियो आता है। तो एक्स की जो वैल्यू है वो कैसे निकलेगी, इधर इन दोनों को मल्टीप्लाई और इधर इन दोनों को मल्टीप्लाई, तो माइनस दो का दो से गुणा करेंगे तो माइनस चार परसेंट आ जाएगा, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इधर चार तिया बारह परसेंट हो जाएगा, ये प्लस का बारह परसेंट हो गया, है ना, बारह परसेंट। और डिवाइड में क्या करते हैं ना, दोनों रेशियो को ऐड करके लिख देते हैं, यानी क्वांटिटी, टोटल क्वांटिटी देख लेते हैं। तीन और दो कितना हो जाएगा, पाँच हिस्सा, यहाँ पर पाँच हो गया। अब इसको हम लोग देखेंगे तो ये आपका आ जाएगा यहाँ पे बारह माइनस चार यानी कि आठ, तो आठ बटे पाँच है ना, आठ बटे पाँच अब परसेंट, ठीक है, आठ बटे पाँच परसेंट प्लस में आया है इसलिए प्रॉफिट होगा, तो इतने का टोटल प्रॉफिट हुआ। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि कुल प्रॉफिट, कुल लाभ दो सौ पचास रुपये हुआ, यानी कि परसेंटेज में प्रॉफिट इतना हुआ है, लेकिन एक्चुअली में जो प्रॉफिट हुआ है वो कितना हुआ है, दो सौ पचास रुपये हुआ है, है ना, दो सौ पचास रुपये हुआ है। अब यहाँ से आप क्या करिए, वस्तु का क्रय मूल्य पूछा है ना, तो क्रय मूल्य तो हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, ये सभी को पता है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग इसको काट पीट लीजिए, है ना। तो चलिए काट पीट लेते हैं या फिर देखते हैं यहाँ पे कितना हो जाएगा, है ना। देखिए तो यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कितना हो जाएगा, एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो एक परसेंट की वैल्यू आ जाएगी दो सौ पचास, दो सौ पचास, पाँच उधर जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा और डिवाइड बाई आपका एट हो जाएगा। ये एक परसेंट की वैल्यू आ गई। आपको वस्तु का क्रय मूल्य निकालना है, तो क्रय मूल्य निकालने के लिए हंड्रेड परसेंट निकालना पड़ेगा। तो एक परसेंट की वैल्यू जब इतनी है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे और कुछ नहीं करना है, ठीक है। बस यहाँ से काट पीट लीजिए, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका चार से काटिए इसको, कितना होगा, चार से इस, चार से इसको काटेंगे चार दूना आठ, और चार से इसको काटेंगे ये हो जाएगा आपका पच्चीस, है ना, पच्चीस हो गया। तो पच्चीस का पच्चीस से गुणा करिए छः सौ पच्चीस आएगा, है ना, छः सौ पच्चीस और जीरो और इंटू पाँच और इसका आधा होगा, है ना, ये इतना हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसको हम लोग यहाँ से सॉल्व करेंगे तो दो से पहले इसको काट दीजिए, है ना, दो से इसको काटेंगे तो दो तीन छः, दो एक कम दो और पच्चीस दूना पचास, इकतीस पच्चीस आ गया। इकतीस पच्चीस का पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस यानी कि पच्चीस हो गया और एक बचा तो पाँच एक कम पाँच और एक छः और यहाँ पे पाँच तिया पंद्रह, मतलब कि इतना आ जाएगा आपका यहाँ पे क्रय मूल्य पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आइए देखते हैं हम लोग यहाँ पे सेकंड सवाल, दूसरा सवाल। एक वस्तु का एक बटे तीन भाग पंद्रह परसेंट की लाभ की दर से बेचा जाता है, एक बटे चार को बीस परसेंट लाभ की दर से बेचा जाता है और शेष को चौबीस परसेंट लाभ की दर से बेचा जाता है। यदि कुल लाभ बासठ रुपये का हुआ तो वस्तु का लागत मूल्य कॉस्ट प्राइस क्या होगा। अब यहाँ पे तीन हिस्से में बांट दिया दोस्तों। यहाँ पर पहला हिस्सा कितना है, एक बटा के तीन भाग, है ना, और दूसरा हिस्सा एक बटा के चार भाग और बाकी जो बचा वो शेष हिस्सा है, ठीक है। तो सबसे पहले इनको सिंपल करिए, है ना, ये एक बटा तीन डिवाइड में नहीं होना चाहिए। तो इसको सिंपल करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, डिनोमिनेटर वाले को मल्टीप्लाई करिए, एलसीएम निकाल लीजिए, तीन और चार का एलसीएम क्या होगा, बारह आएगा। बारह से सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब कि टोटल हिस्सा हमारा बारह हुआ है ना, टोटल हिस्सा हमारा बारह हुआ। तो इस बारह का एक बटे तीन कितना होगा, तो एक बटे तीन इसमें बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा चार हिस्सा, यहाँ बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा तीन हिस्सा, यानी कि चार हिस्से को चार हिस्से को कितने परसेंट प्रॉफिट में बेचा गया, पंद्रह परसेंट, है ना। चार हिस्से को पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट में बेचा गया। फिर यहाँ पर तीन हिस्से को तीन हिस्से को कितने परसेंट प्रॉफिट में, बीस परसेंट प्रॉफिट में, ठीक। फिर यहाँ पर बाकी शेष जो बचा होगा तो बारह में से चार यहाँ हुआ, तीन यहाँ हुआ, यानी कि चार तीन सात हिस्सा तो यहाँ हो गया, है ना। तो बाकी कितना बचा, बारह माइनस सात यानी कि पाँच हिस्सा। तो पाँच हिस्से को पाँच हिस्से को कितने परसेंट प्रॉफिट में, चौबीस परसेंट के प्रॉफिट में बेचा जाता है। इतना क्लियर हो गया। अब आपको क्या निकालना है, ओवरऑल कितने का प्रॉफिट या कितने का लॉस हुआ, है ना, औसतन, ठीक है। तो औसतन निकालने के लिए क्या करेंगे, इधर इसका गुणा, इसका गुणा और इसका गुणा कर देंगे, ठीक है, कर दीजिए गुणा। तो करेंगे गुणा, ये कितना हो जाएगा, पंद्रह चौके साठ परसेंट, ठीक है, साठ परसेंट प्लस यहाँ पे बीस दिया साठ परसेंट, ये भी हो गया आपका, और प्लस चौबीस पंचे एक सौ बीस परसेंट, ये एक सौ बीस परसेंट हो गया। और ये तो ओवरऑल हुआ। अब यहाँ पे औसतन अगर निकालना है तो जो आपकी क्वांटिटीज़ हैं, टोटल हिस्सा, उसको डिवाइड करना पड़ेगा। टोटल कितना है, चार तीन सात पाँच बारह, बारह से इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे, है ना। तो देखिए ऊपर हो गया आपका दो सौ चालीस परसेंट, ठीक है, दो सौ चालीस परसेंट हो गया, और डिवाइड बाई बारह करेंगे तो बारह दूना चौबीस यानी कि बीस परसेंट। क्लियर हो गया। तो ओवरऑल कितने का प्रॉफिट होगा, बीस परसेंट का। लेकिन ओवरऑल प्रॉफिट आपको दे रखा है कितना, बासठ रुपये, है ना, कितना हो जाएगा, बासठ रुपये, है ना। तो बीस परसेंट की वैल्यू अगर बासठ रुपये दी गई है, आपको पूछा है लागत मूल्य, लागत मूल्य हंड्रेड परसेंट होता है, तो बीस परसेंट को हंड्रेड परसेंट बनाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, बीस पंचे सौ यानी पाँच से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे इसको पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा आपका हंड्रेड परसेंट। अब जब इधर पाँच से मल्टीप्लाई किए हैं तो इधर भी पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, है ना, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच दूना दस और पाँच छक्के तीस एक इकतीस, तीन सौ दस रुपये। तो तीन सौ दस रुपये यहाँ पर कॉस्ट प्राइस होने वाला है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए कितना आसान है, सवालों को लगाइए और आसानी से उत्तर पाइए। वीडियो अगर देख रहे हैं दोस्तों तो लाइक कर दीजिएगा, है ना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। मिलते हैं हम लोग यहाँ पे अगले प्रश्न पर, चलिए देखते हैं। आइए देखते हैं इस सवाल को। यहाँ पर अरविंद ने पंद्रह हज़ार रुपये में एक सौ बीस मीटर कपड़ा खरीदा। उसने इसे इसका पैंतालीस परसेंट हिस्सा चालीस परसेंट के लाभ पर और पच्चीस परसेंट हिस्सा दस परसेंट की हानि पर बेच दिया। शेष कपड़ा का लागत मूल्य पर बेच दिया। पूरे लेन देन में उसका लाभ कितना होगा ये बताना है। बहुत बढ़िया सवाल है, NTPC 2022 के पेपर में पूछा गया था, ठीक है।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर चाल पैंतालीस परसेंट हिस्सा है ना, तीन हिस्से में बांटा गया इसको, पैंतालीस परसेंट, ठीक है, पैंतालीस परसेंट और पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तो बाकी कितना बचा होगा, टोटल तो हंड्रेड परसेंट होता है। पैंतालीस और पच्चीस हो गया आपका सत्तर, तो सत्तर तीस परसेंट और बचा होगा, है ना, सत्तर परसेंट यहाँ हो गया तो तीस परसेंट और बचा होगा, यानी इन तीन हिस्सों में यहाँ पर बांटा गया। अब इनका थोड़ा सा यहाँ पर ले लीजिए रेशियो, ठीक है, तो रेशियो लेंगे तो क्या होगा यहाँ पर, परसेंट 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 ख़त्म, पाँच से सभी को काटिए तो पाँच नौ पैंतालीस, फिर पाँच पचम पच्चीस और फिर पाँच छक्के तीस, यानी कि नौ पाँच और छः का रेशियो आ गया यहाँ पे, है ना, नौ हिस्सा, पाँच हिस्सा और छः हिस्सा। क्लियर है। अब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ध्यान से सुनिएगा, इस 45 परसेंट यानी कि नौ हिस्से को 40 परसेंट के प्रॉफिट में बेचा तो यहाँ पे हो जाएगा 40 परसेंट प्रॉफिट, ठीक। इस 25 परसेंट को 10 परसेंट की हानि पर बेचा यानी कि माइनस दस परसेंट हो जाएगा, लेकिन जो शेष बचा हुआ है उस पर ना तो वो लाभ लेता है ना ही हानि लेता है, यानी कि जीरो परसेंट प्रॉफिट या लॉस पे बेचेगा, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो परसेंट, ठीक है। इतना बात समझ में आया है सभी को। अब यहाँ पे ओवरऑल देखा जाए कि कितने परसेंट का आपको लॉस हुआ या फिर प्रॉफिट हुआ वो निकाल लेते हैं। क्या करेंगे, इधर गुणा, इधर गुणा और इधर गुणा और डिवाइड बाई कर देंगे टोटल, टोटल कितना हिस्सा है, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देख लीजिए, नौ चौक छत्तीस यानी कि तीन सौ साठ परसेंट, ये हो गया तीन सौ साठ परसेंट, फिर आपका दस पच्चीस पचास यानी कि माइनस का पचास परसेंट हो जाएगा, ठीक है। इधर तो ये जीरो ही हो गया, डिवाइड बाई आपका टोटल हिस्सा कितना है, नौ पाँच चौदह और चौदह छः बीस हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा बीस, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करिए तो तीन सौ साठ में से पचास गया आपका आ जाएगा तीन सौ दस, है ना, तीन सौ दस डिवाइड बाई बीस, तो जीरो से जीरो आपका ख़त्म हुआ, इकतीस बटे दो परसेंट आया, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी, ठीक ना। अब यहाँ पर सुनिएगा कि अरविंद ने लागत कितना लगाया था, पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये में कपड़ा खरीदा था, है ना। तो आपको पूछा जा रहा है लाभ कितना होगा, तो सीधे सीधे क्या करिए, वो पंद्रह हज़ार रुपये लगाया था तो पंद्रह हज़ार रुपये का कितना लाभ हुआ है वहाँ पर, इकतीस बटे दो परसेंट, तो इकतीस बटे दो और परसेंट का मतलब डिवाइड में सौ, तो इतना का यहाँ पे लाभ आ जाएगा यानी प्रॉफिट आ जाएगा। तो प्रॉफिट हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे सीधे सीधे, दो जीरो से आपका दो जीरो खत्म हुआ पहले, और दो से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पचहत्तर, या फिर पहले इकतीस से हम लोग यहाँ पे गुणा कर देते हैं, है ना। तो पंद्रह एक कम पंद्रह के पाँच हासिल एक हो गया और जीरो भी आएगा, है ना। फिर यहाँ पे पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस और एक छियालीस हो जाएगा, ठीक है। डिवाइड बाई आपका दो है, डिवाइड बाई कितना है, दो है, तो तेईस दूना छियालीस, तो तेईस और पच्चीस दूना पचास, तेईस पच्चीस आ जाएगा इसका answer. Option number A is the right answer. कितने का लाभ होगा, तेईस सौ पच्चीस रुपये का। क्लियर है ना। अब ऐसे सवालों को आप लोग कर लेंगे। तो यहाँ पर ये टाइप हमारा ख़त्म हो चुका है। अब चलते हैं हम लोग अपने अगले टाइप पर।
आ जाइए देखते हैं इस सवाल को हम लोग। अब ये जो टाइप है ना, बहुत प्यारा सा टाइप है, इसको आप लोग डायरेक्टली एक लाइन में आंसर निकाल सकते हैं। पढ़िए, पहले सवाल को पढ़िए। एक व्यक्ति एक घड़ी और एक कैलकुलेटर को समान मूल्य पर बेचता है, यानी विक्रय मूल्य यहाँ पर समान है, ठीक है। जो आपका एसपी है, एसपी वो दोनों वस्तुओं का यहाँ पे कांस्टेंट है, बराबर बराबर मूल्य पर बेच रहा है, ये आपका कांस्टेंट है दोनों के लिए, ठीक है। ये आपका क्या है, कांस्टेंट है, बराबर है, इक्वल है। उसे घड़ी पर 15% का लाभ हुआ, तो एक जगह उसको प्रॉफिट हुआ है ना, वॉच में 15% का यहाँ पर लाभ हुआ, और जबकि कैलकुलेटर में 15% की हानि हुई है ना, तो कैलकुलेटर में उसको क्या हुआ, 15% का लॉस हुआ। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो आपका कंडीशन है वो क्या है, सेलिंग प्राइस बराबर है दोनों की, है ना, इक्वल है, तो उसका कुल लाभ या कुल हानि कितना होगा ये बताना है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब आपका सेलिंग प्राइस कांस्टेंट होता है, सेलिंग प्राइस इक्वल होता है दो सामान का, लेकिन एक पर उतने का ही प्रॉफिट हो रहा हो जितना कि दूसरे पर लॉस हो रहा हो, यानी कि हानि हो रहा हो, तो यहाँ पर देख सकते हैं 15% का लाभ और यहाँ पर 15% की हानि हो रही है, बराबर हो रहा है, लेकिन एक जगह प्रॉफिट, एक जगह उतने का ही लॉस हो रहा है। तो ऐसे सवालों में हम लोग हमेशा देख पाते हैं कि हानि होता है, हमेशा क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है, हमेशा क्या होता है, लॉस। ये जो पूरा सिचुएशन बन रहा है, इस पूरे सिचुएशन में आपका हमेशा लॉस होता है, ठीक है। तो लॉस परसेंट कैसे निकालते हैं, तो लॉस परसेंट निकालते हैं, ये जो दिया गया है यहाँ पे प्लस एक्स इसको मान लीजिए, है ना, प्लस एक्स परसेंट, और यहाँ पे माइनस एक्स परसेंट है ये, है ना। तो किसी एक को ले लीजिए, उसका स्क्वायर कर दीजिए और स्क्वायर करके डिवाइड बाई हंड्रेड कर दीजिए, बस इतना सा काम है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स मतलब पंद्रह, तो पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा और डिवाइड बाई आपका हो जाएगा हंड्रेड। सीधे सीधे फॉर्मूला ही होता है लॉस परसेंट निकालने के लिए, x square divide by hundred कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो पंद्रह के स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस, है ना, दो सौ पच्चीस और डिवाइड बाई आपका हंड्रेड है, तो पॉइंट दो अंक छोड़ के यहाँ पे लग जाएगा, यानी कि two point two five percent का लॉस होगा दोस्तों। हमेशा क्या होता है, लॉस होता है, ठीक है ना। तो लॉस होने वाला है two point two five percent का, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को। आरपीएफ कांस्टेबल 2019 के पेपर में पूछा गया था, डायरेक्ट एक लाइन में सवाल इसका आंसर आ जाता, ठीक है ना। चलते हैं आगे अगले सवाल पे। अब देखिए इसको सेम वैसा ही सवाल, बिना पेन उठाए इस सवाल को बता सकते हैं। RPF SI का सवाल है ये। एक दुकानदार दो वस्तुओं को प्रत्येक आठ सौ इक्यानवे रुपये पर बेचता है, दोनों को समान मूल्य पर बेच रहा है, यानी एसपी आपका क्या हुआ, सेलिंग प्राइस इक्वल हो गया दोनों का कि नहीं। तो एक पर वो दस परसेंट का लाभ ले रहा है, है ना, एक पर वो क्या कर रहा है, दस परसेंट का लाभ ले रहा है और दूसरे सामान पर इतने का ही लॉस ले रहा है, लॉस सह रहा है, यानी कि दस परसेंट का ही लॉस हो रहा है। तो पूछा गया है कि कुल लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। तो ऐसे सिचुएशन में हमने आपको क्या बताया कि हमेशा क्या होगा, लॉस होगा, है ना, यानी कि हानि होगा। और लॉस कितने का होता है, x square divide by hundred, x मतलब दस, तो दस का स्क्वायर हो जाएगा सौ, तो सौ डिवाइड बाई हंड्रेड यानी कि एक परसेंट। तो एक परसेंट का यहाँ पे लॉस होगा दोस्तों, है ना, लाभ नहीं होगा, हानि होगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। सी मत टिक कर दीजिएगा कि लाभ हो जाए, यहाँ पे प्रॉफिट हो जाए। हमेशा क्या होता है ऐसे सिचुएशन में हानि ही होता है, ठीक है। तो ऐसा टाइप का सवाल अगर आपके एग्जाम में आता है तो अब आप लोग बिना किसी दिक्कत के एक लाइन में कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए आइए देखते हैं इसको। अब ये भी वैसा ही सवाल है, लेकिन बस इसको थोड़ा सा लैंग्वेज अलग करके पूछ लिया गया। यदि कोई दुकानदार किसी वस्तु के क्रय मूल्य में 36% की वृद्धि करता है और उसकी बिक्री पर उसकी बिक्री पर 36% का मूल्य रखता है, है ना, 36% का मूल्य रखता है, तो उसे पता होना चाहिए कि उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होने वाला है। तो देखिए यहाँ पर हुआ क्या ना कि पहले तो वो 36% बढ़ा दिया, फिर 36% कम कर दिया बेचते समय, है ना। तो यहाँ पर पहले तो वो 36% बढ़ा दिया, है ना, 36% वो बढ़ा दिया और बेचते समय क्या किया कि 36% कम मूल्य कर दिया। किस पर? वो जो बढ़ा हुआ था उस पर, है ना, शुरुआती मूल्य पर नहीं, है ना। तो 36% वो फिर से कम कर दिया। तो हुआ क्या यहाँ पर ओवरऑल हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ प्लस का 36% हो रहा है, यहाँ माइनस का 36% हो रहा है। तो ओवरऑल इसमें क्या होगा, लॉस ही तो होगा। तो लॉस परसेंट निकाल लीजिए, है ना। लॉस परसेंट कैसे आएगा, 36 का स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर डिवाइड बाई हंड्रेड। तो 36 का स्क्वायर कर दीजिए, डिवाइड बाई हंड्रेड कर दीजिए। तो 36 का स्क्वायर कितना आता है, बारह सौ छियानवे, है ना। 36 का स्क्वायर बारह सौ छियानवे और डिवाइड बाई यहाँ पर हम लोग हंड्रेड कर देंगे, इतना परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। तो कर लीजिए कितना हो जाएगा, बारह दशमलव नौ छः, इतने परसेंट का दोस्तों लॉस होने वाला है, यानी कि हानि, है ना, लाभ नहीं होगा। ए ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। क्लियर है? बस घुमा के सवाल पूछेगा तो भी आपको समझना है उन चीज़ों को, तभी आप लोग सवालों को आसानी से कर पाएंगे। बेसिक से लगाएंगे तो लगाते ही रह जाएंगे, ऐसा है यहाँ पर, ठीक है ना। चलते हैं आगे। अब यहाँ पर आपको हम लोग तरीका बता दिए हैं, तरीका बता दिए हैं, तो इन दोनों सवालों को अब आप लोग कर लेंगे, ठीक है ना। सेम वैसा ही सवाल है, एक पे उतने का ही लाभ जितने पे दूसरे की दूसरे पर हानि हो रही है। तो सेम यही दोनों क्वेश्चंस को आपको लगाना है, क्वेश्चन नंबर 92 और क्वेश्चन नंबर 93। इन दोनों का जो उत्तर है वो आपको कमेंट करना है, ठीक है। ज़रूर कमेंट करिएगा। आप लोग पढ़ाई के साथ साथ प्रैक्टिस भी करते रहिए, है ना, खुद से भी सवालों को लगाया करिए। तो इन दोनों सवालों को आपको लगाना है, लगाकर आंसर कमेंट करिएगा। चलते हैं हम लोग अगले सवाल पे। आइए देखते हैं। अब ये थोड़ा सा अलग है, है ना, इसमें अलग अलग दे दिया। घोड़े पर 20% का लाभ हो रहा है और गाय पर 10% की हानि हो रहा है, है ना। तो अलग अलग हो गया कि नहीं? अब यहाँ पे बराबर नहीं है, लाभ और हानि दोनों बराबर बराबर नहीं है।
एक घोड़ा और एक गाय प्रत्येक को बारह हज़ार रुपये में बेचा गया, ठीक है, इतनी बात सही है। घोड़े को बीस परसेंट लाभ पर तथा गाय को दस परसेंट की हानि पर बेचा गया। दोनों सौदों पर दशमलव के दो अंकों तक लाभ या हानि कितना होगा ये बताना है आपको, रुपए में बताना है दोस्तों, है ना, रुपए में आपको बताना है कि लाभ और हानि कितनी होगी। देखिएगा इसको कैसे करेंगे, इसको हम लोग अलग अलग करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर घोड़े पर घोड़े को बीस परसेंट लाभ पे बेचा गया। बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, यहाँ पर पहले सीपी और एसपी का रेशियो निकालिए, सीपी और एसपी है ना, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस। ध्यान से सुनिएगा। तो घोड़े पर 20 परसेंट का लाभ हुआ, तो 20 परसेंट का मतलब होता है 20 परसेंट यानी कि एक बटे पाँच, है ना, लाभ हो रहा है तो पाँच पर एक का लाभ, तो पाँच आपका सीपी हो गया, है ना। तो घोड़े का क्या हुआ कि पाँच का घोड़ा खरीदा था और पाँच पर एक की प्रॉफिट लेके छः रुपये में बेच दिया, तो सेलिंग प्राइस कितनी हो गई, छः रुपये हो गई। ये आपका हॉर्स का हुआ, घोड़े का हुआ, ठीक है। फिर यहाँ पर गाय को दस परसेंट की हानि पर बेचा जाता है, तो दस परसेंट का मतलब क्या होता है, दस परसेंट यानी कि वन अपॉइंट टेन, एक बटा दस, है ना, इस पे हानि हो रहा है, तो दस पर एक की हानि लेके बेचा, तो दस पर एक की हानि लेकर बेचेगा तो कॉस्ट प्राइस दस हुआ, दस पर एक की हानि यानी कि नौ रुपये में बेच दिया। अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि दोनों का जो विक्रय मूल्य है वो बारह बारह हज़ार रुपये है, यानी कि इक्वल है। तो यहाँ पर विक्रय मूल्य को पहले इक्वल करिए, यहाँ पर छः है, यहाँ पर नौ है, हम इसको एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, छत्तीस आएगा, दोनों को छत्तीस बना लीजिए। छत्तीस बनाने के लिए इसमें क्या करना पड़ेगा, छः से गुणा और इसमें चार से गुणा करना पड़ेगा। तो ये जो रेशियो है बदल कर कितना हो जाएगा बताइए, तो छः के इधर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीस और छः छक्के छत्तीस, तीस और छत्तीस का नया रेशियो बना रहे हैं हम लोग यहाँ पर, है ना, क्योंकि जो एसपी है, सेलिंग प्राइस है, उसको बराबर करना है। तो इधर हो जाएगा कितना, दस चौक चालीस और यहाँ पे नौ चौक छत्तीस। तो अब आपका सेलिंग प्राइस बराबर हो चुका है। हाँ, कॉस्ट प्राइस अलग अलग है, यानी कि पहले का तीस है और दूसरे का यानी गाय का चालीस है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या बोला गया कि आ, कितना लाभ या कितना हानि होगा पहले ये हमको निकालना है। तो ये बताइए दोस्तों कि सेलिंग प्राइस तो दोनों की बराबर हो गई अब आपकी, है ना। तो सेलिंग प्राइस अगर देखा जाए तो छत्तीस यूनिट है, लेकिन एक्चुअली में सेलिंग प्राइस कितनी है, बारह यूनिट, बारह हज़ार रुपये है, ठीक है, बारह हज़ार रुपये। तो एक यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए, एक यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा, डिवाइड कर देंगे हम लोग इधर, तो ये आपका आ जाएगा एक हज़ार बटा तीन, है ना, क्योंकि दोनों दोनों को बारह से काटेंगे तो ये हो जाएगा एक हज़ार और ये हो जाएगा तीन, यानी कि एक हज़ार बट्टे के तीन आ गए एक यूनिट का वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों का टोटल क्रय मूल्य निकाल लीजिए, है ना। तो क्रय मूल्य कितना है बताइए, दोनों का टोटल, है ना, क्योंकि एक यूनिट की वैल्यू इतनी है तो दोनों का टोटल क्रय मूल्य यहाँ तीस है, यहाँ चालीस है, तो तीस और चालीस सत्तर, है ना। तो सत्तर यूनिट की वैल्यू निकाल लीजिए, कि यानी कि सीपी निकाल लीजिए, कॉस्ट प्राइस यहाँ पे दोनों का यहाँ पे एक साथ निकालिए। तो सत्तर यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसमें हम लोग सत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे एक हज़ार को, तो ये हो जाएगा आपका सत्तर हज़ार, है ना, सत्तर हज़ार डिवाइड बाई आपका तीन हो जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पे आपको प्रॉफिट या लॉस पूछा है ना, तो पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं कि सीपी कितना आया, ठीक है ना। तो सीपी कितना आ जाएगा बताइए, तो इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो तीन दूना छः, ठीक है, तीन दूना छः बचा एक तो दस हो गया, तीन तिया नौ फिर एक बचा तो दस हो गया, तीन तिया नौ फिर एक बचा तो दस हो गया, तीन तिया नौ फिर एक बचा तो दस हो गया, तीन तिया नौ और पॉइंट तीन तीन ये चलता जाएगा, यानी कि यहाँ पे तीन तीन हम लोग कर देते हैं, ठीक है। तो तेईस हज़ार तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन रुपये आ गया कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस यानी कि खरीदी मूल्य दोनों का। अब दोनों का विक्रय मूल्य कितना होगा, है ना, इसको थोड़ा सा यहाँ पे मिटा देते हैं। दोनों का विक्रय मूल्य कितना होगा, चौबीस हज़ार होगा, क्योंकि एक का तो बारह हज़ार है तो दोनों का चौबीस हज़ार हो गया। तो विक्रय मूल्य चौबीस हज़ार है, खरीदा था वो तेईस हज़ार कुछ कुछ रुपए में, तो खरीदी मूल्य कम है ना और विक्रय मूल्य ज़्यादा है, तो यहाँ पर लाभ होगा दोस्तों। लाभ कितने का होगा, तो चौबीस हज़ार में, यहाँ पे चौबीस हज़ार में भाई चौबीस हज़ार विक्रय मूल्य था, चौबीस हज़ार में हम लोग घटा देंगे तेईस हज़ार तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन। एक ही ऑप्शन दशमलव में दिख रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि छः सौ छाछठ दशमलव छः छः रुपये का, छः सात रुपये का यहाँ पे लाभ होने वाला है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। बहुत बेहतरीन सवाल था, आई होप सभी लोग समझ गए होंगे। चलते हैं हम लोग अपने अगले सवाल पर। आइए देखिएगा इस सवाल को, ये भी अच्छा सवाल है, तगड़ा सवाल है। दो बाइक के लागत मूल्य का योग आपका एक लाख दिया है, है ना। एक बाइक को बीस परसेंट के लाभ पर, तो बीस परसेंट का मतलब बताइए क्या होता है। बीस परसेंट यानी यहाँ पे एक बटे एक बटे पाँच, है ना। तो पहले पर प्रॉफिट लिया बीस परसेंट का, तो यहाँ पे सीपी और एसपी का रेशियो बनाइए पहले, ठीक है। कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस रेशियो बना लेंगे। तो पहला बीस परसेंट के लाभ पर बेचा जा रहा है, यानी पाँच पर एक का लाभ लेगा, तो पाँच उसका कॉस्ट प्राइस हो गया, पाँच पर एक का लाभ लिया यानी कि छः में बेच दिया। दूसरे पर बीस परसेंट की ही हानि ली जा रही है, यानी कि पाँच पर एक का हानि लिया जा रहा है, है ना। तो दूसरे का कितना हो जाएगा, पाँच पर एक का हानि यानी कि चार रुपये में बेचा होगा, ठीक। अब कह रहे हैं यदि विक्रय मूल्य समान है, विक्रय मूल्य समान करिए पहले यहाँ पे, इन दोनों को हम लोग बारह बना लेंगे क्योंकि छः और चार का एलसीएम बारह होता है। बारह बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इधर भी दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना। अच्छा, अरे यहाँ पे दो से और नीचे में आपका तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि हमको बारह बनाना है, विक्रय मूल्य को समान करना है। यहाँ पे ये रेशियो में है, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पे नया रेशियो क्या बन गया, तो पाँच दूना दस है ना, दोनों में दो से गुणा करेंगे, पाँच दूना दस और ये हो जाएगा आपका बारह, छः दूना बारह, दस का खरीदा बारह में बेचा। फिर यहाँ पे पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह में खरीदा और चार तिया बारह यानी बारह में बेचा दूसरे बाइक को, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं कि विक्रय मूल्य आपका समान हो चुका है, है ना। दोनों बाइकों का लागत मूल्य का योग एक लाख रुपए है। तो अगर ये तो हुआ सीपी हमारा और ये हुआ एसपी हमारा, तो दोनों बाइकों का अगर कॉस्ट प्राइस देखा जाए तो दस और पंद्रह कितना होगा, पच्चीस होगा कि नहीं, है ना। तो पच्चीस यूनिट हुआ, लेकिन एक्चुअल में आपको दोनों बाइकों का लागत मूल्य कितना दिया है, योग एक लाख दे रखा है, है ना।
एक लाख दे रखा है। तो पच्चीस की पच्चीस यूनिट की वैल्यू एक लाख है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पच्चीस से हम लोग डिवाइड कर देंगे तो पच्चीस चौके सौ और तीन जीरो और आ जाएगा, मतलब चार हज़ार हो गया। अब आपको पूछा गया था तो बेची गई पहली बाइक का क्रय मूल्य कितना होगा, पहले बाइक का क्रय मूल्य। तो यहाँ पर देख सकते हैं यूनिट में पहले बाइक का क्रय मूल्य कितना दिया है यहाँ पे दस है ना, दस यूनिट। तो एक की वैल्यू जब चार हज़ार है तो दस की वैल्यू निकाल लीजिए, दस से और गुणा हो जाएगा मतलब चालीस हज़ार हो जाएगा। तो पहले बाइक का जो क्रय मूल्य है वो चालीस हज़ार रुपये आएगा दोस्तों। बहुत बढ़िया सवाल था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आई होप सभी लोग अच्छे से क्लियर होते चल रहे होंगे यहाँ पर, और वीडियो को लाइक वाइक कर दीजिएगा, है ना। चलते हैं अगले प्रश्न पे, आइए देखते हैं इस सवाल को। ये भी वैसा ही सवाल है, बस लास्ट में थोड़ा सा आपको अलग चीज़ पूछ दिया गया है। ए और बी की लागत कीमतों के बीच अंतर क्या था ये पूछा गया है, है ना। वस्तु ए और बी को कुल तेईस सौ बारह रुपये में खरीदा गया, उसने ए को सोलह परसेंट की हानि पर बेचा। सोलह परसेंट का वैल्यू कितना होगा पहले ये हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। तो सोलह परसेंट का वैल्यू, सोलह परसेंट का मतलब हुआ सोलह बटे सौ, है ना। तो चार से दोनों को काटेंगे, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह और पच्चीस चौके सौ, मतलब कि चार बटे पच्चीस हुआ। सोलह परसेंट की वैल्यू चार बटे पच्चीस। तो लॉस पर बेच रहा है, है ना। तो यहाँ पे देखिए कि वस्तु ए के लिए अगर हम लोग कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो देखें तो कितना हो जाएगा। कॉस्ट प्राइस आपका सीपी नीचे होता है तो पच्चीस है ना, पच्चीस पर वो चार रुपये का लॉस सह रहा है, सोलह परसेंट है ना, तो चार रुपये का लॉस, तो पच्चीस पर चार का लॉस यानी कि इक्कीस में बेचेगा, है ना। फिर यहाँ पर दूसरे को बीस परसेंट के लाभ पर बेच रहा है, बीस परसेंट का वैल्यू कितना होता है एक बटा पाँच, है ना। तो पाँच पर एक की प्रॉफिट, पाँच पर एक की प्रॉफिट यानी छः में बेचेगा। अब इसमें बोला जा रहा है कि ए और बी का विक्रय मूल्य समान है, तो पहले यहाँ पर विक्रय मूल्य हम लोग समान कर लेते हैं, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम लोग, इक्कीस और छः कैल्शियम ले सकते हैं। इक्कीस और छः कैल्शियम कितना आएगा, बयालीस आएगा, है ना। बयालीस दोनों से कट जाएगा, तो इसको बयालीस बनाना है। तो ऊपर इसको बयालीस बनाने के लिए हम दो से गुणा करेंगे, इसको बयालीस बनाने के लिए सात से गुणा करना पड़ेगा, छः सत्ते बयालीस, क्योंकि विक्रय मूल्य हमको समान रखना है, ठीक है। अब देखिए दो से गुणा करिए, ये हो जाएगा पच्चीस दूना पचास और इधर हो गया आपका इक्कीस दूना बयालीस, ठीक है। इधर देखिए सात बना ये हो जाएगा पैंतीस और ये हो जाएगा छः सत्ते बयालीस। मतलब अब आपको पता चल गया है कि कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस कितनी कितनी होगी, जबकि सेलिंग प्राइस आपका बराबर है, है ना। यहाँ पे छः सत्ते बयालीस होगा, पैंतालीस नहीं होगा, ठीक है। छः सत्ते बयालीस, क्लियर है यहाँ तक। अब बोला क्या गया कि दोनों का खरीदी मूल्य तेईस सौ बारह रुपये है, दोनों का योग देखिए कितना होगा कॉस्ट प्राइस का, पचास और पैंतीस, पचास और पैंतीस कितना हो गया, पचासी हो गया, पचासी यूनिट है ना। तो पचासी यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, तेईस सौ बारह रुपये दे रखा है, तेईस सौ बारह दे रखा है। अब आपको बोला गया कि ए और बी की लागत कीमतों के बीच में अंतर कितना होगा।
तो पहले भैया एक यूनिट का वैल्यू निकालिए, कितना हो जाएगा, तेईस सौ बारह डिवाइड बाई पचासी, है ना, डिवाइड बाई पचासी। अब आपको अंतर निकालना है, तो अंतर कितने का होगा, अंतर यहाँ पर देख सकते हैं खरीदी मूल्य में, पहले का खरीदी मूल्य पचास रुपये है, दूसरे का खरीदी मूल्य पैंतीस रुपये है, अंतर कितने का आएगा, पंद्रह रुपये का, है ना। तो पंद्रह यूनिट की वैल्यू चाहिए तो पंद्रह से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे बस, और कुछ नहीं करना, ठीक है। काट लेंगे हम इसको, पाँच से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, पाँच से इसको काटेंगे सत्रह पचे पचासी हो जाएगा। सत्रह से इसको हम लोग काट सकते हैं तो ये हो जाएगा सत्रह एक कम सत्रह, ध्यान दीजिएगा सत्रह एक कम सत्रह, फिर बचा छः, तो यहाँ पे सत्रह त्रिक इक्यावन, सत्रह चौको अड़सठ हो जाएगा, है ना। तो सत्रह तिया ये हो जाएगा इक्यावन, है ना। फिर यहाँ पे कितना बचा, तो आपको बच जाएगा दस, तो दो हो गया, सत्रह छक्के एक सौ दो, कट गया एक सौ छत्तीस बार में, है ना। इंटू आपका तीन है, तो एक सौ छत्तीस का तीन गुना कितना होगा, तेरह तिया उनतालीस और छः त्रिक अठारह, मतलब कि चार सौ आठ, चार सौ आठ रुपये, चार सौ आठ रुपये यहाँ पर दोनों के मूल्यों का अंतर होगा। डी ऑप्शन करेक्ट हो गया दोस्तों। बहुत बेहतरीन टाइप के सवाल हैं ये, NTPC 2022 के पेपर में पूछा गया था। तो रेलवे के एग्जाम में ऐसे सवाल भर भर के पूछे जाते हैं। आपको बस क्या करना है कि यहाँ पे अगर सेलिंग प्राइस बराबर दिया है तो सेलिंग प्राइस को बराबर कर लीजिए, कॉस्ट प्राइस बराबर दिया है तो कॉस्ट प्राइस को बराबर कर लीजिए, और जो पूछा गया है जैसा पूछा गया है वैसा कर लीजिए, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं कि आपको सभी को समझ में आ गया होगा यहाँ पर, और हम लोग यहाँ पे मिलते हैं अगले वीडियो में। आज का क्लास यहीं पर रोकते हैं। आप लोग को कैसी लगी ये क्लास ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और जो क्वेश्चन आपको सॉल्व करने के लिए दिए हैं उनका आंसर आपको ज़रूर देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।